फ्रेंड्स, थंबनेल तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। फ्रेंड्स, ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जिनका बैंक में अकाउंट है और वो अपना पैसा चोरी होने से बचाना चाहते हैं। और फ्रेंड्स, आजकल ऑनलाइन फ्रॉड बहुत हो रहे हैं, हैकर आपका अकाउंट से पैसे चुरा लेते हैं और आपको पता भी नहीं चलता। बहुत सारे केस आपने सुने होंगे कि आपका ओटीपी आपके मोबाइल पर आता नहीं है, बिना ओटीपी के भी पैसे चोरी हो जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप भी अपना पैसा बचाना चाहते हैं, अपने अकाउंट पे सिक्योरिटी रखना चाहते हैं, तो इस वीडियो पर बने रहिए और इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर फ्रेंड्स इस वीडियो को आप स्किप करके देखोगे तब आपके पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये स्कैम के बारे में मैं आपको बता दूं। फ्रेंड्स, ये स्कैम है fingerprint scam. Friend, fingerprint scam ये हो रहा है आजकल कि जो हैकर्स हैं वो आपके आधार कार्ड से जुड़े जो इन्फॉर्मेशन है ना, फिंगरप्रिंट, आई स्कैन और फेस स्कैन की इन्फॉर्मेशन चुराते हैं। फ्रेंड, जब भी आप अपना आधार कार्ड बनवाने जाते हो तब वो आधार कार्ड वाले आपका फिंगरप्रिंट लेते हैं, फेस फेस स्कैन करते हैं और आई स्कैन भी करते हैं, ठीक है। तो हैकर क्या करते हैं, उससे आधार कार्ड से जुड़े जितने भी बायोमेट्रिक्स हैं, फिंगरप्रिंट, फेस स्कैन और आई स्कैन की इन्फॉर्मेशन चुरा लेते हैं। के बाद उससे आपके अकाउंट की इन्फॉर्मेशन चोरी कर लेते हैं और उसके बाद आपके अकाउंट से पैसे चोरी कर लेते हैं, ठीक है। तो उससे बचने के लिए फ्रेंड्स आपको जो भी आपका आधार कार्ड से जुड़े जो बायोमेट्रिक्स हैं उसको आपको लॉक करना होगा, ठीक है। और जब भी आपको उसको अनलॉक करने की ज़रूरत पड़ेगी टेम्परेरी या परमानेंट, उससे आपको इस वीडियो से आपको वो सीखने को मिलेगा कैसे आप अपना बायोमेट्रिक्स लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपना गूगल ओपन कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको लिखना है आधार कार्ड। आधार कार्ड लिख दिया यहाँ पर आपने। उसके बाद जो एक वेबसाइट दिख रही है ना फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको U I D I dot G O V dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप हमारे चैनल app crafting hub पर नए हैं और हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो ये सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, यानी जब भी हम कोई नई वीडियोस डालेंगे यूट्यूब पर उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए। उसके बाद फ्रेंड्स ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज चूज़ करनी होगी कि कौन सी लैंग्वेज में आप ये वेबसाइट कंटिन्यू करना चाहते हैं, इंग्लिश करना चाहते हैं, हिंदी करना चाहते हैं, ठीक है। अपनी लैंग्वेज चूज़ कर लेना। जैसे मैं इंग्लिश पे क्लिक करता हूँ, ये इंग्लिश से कंटिन्यू होगी, ठीक है। तो आप थोड़ा और नीचे आओगे ना, थोड़ा नीचे आने के बाद जो आधार सर्विस वाला एक ऑप्शन दिखेगा आपको, ठीक है। इसके लास्ट में एक ऑप्शन दिखेगा लॉक या अनलॉक बायोमेट्रिक्स, तब हमें लास्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स इसको लॉक या अनलॉक करने के लिए ना हमें अपने आधार कार्ड से इस अकाउंट को लॉगिन करना होगा। चलिए मैं लॉगिन करता हूँ इस लॉगिन बटन पर क्लिक करके। अब फ्रेंड्स ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। हमें सबसे पहले यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना होगा, ठीक है। आधार कार्ड नंबर डाल लेता हूँ मैं। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद फ्रेंड्स अब नीचे वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर आपको कैप्चा लिखना होगा, जो ये लिखा होगा ना सेम आपको ये वाला लिखना है, जैसे ये कैपिटल है और वो स्मॉल है, ठीक है, सेम ऐसे लिखना है आपको। उसके बाद सेंड ओटीपी बटन दिख रहा है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स हमारे रजिस्टर आधार नंबर पर एक ओटीपी आएगा। अब यहाँ पर एक ओटीपी डालना होगा आपको, ये ओटीपी आ चुका है, ठीक है। ओटीपी डालने के बाद फ्रेंड्स लॉगिन बटन दिख रहा है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कभी कभी फ्रेंड्स ये वाली एरर आ जाती है हमें लॉगिन करने के लिए। अगर ये एरर आती है ना, तब आपको दोबारा से ट्राई करना है या थोड़ी देर के बाद लॉगिन करना है, ठीक है। तब मैं दोबारा से ट्राई कर लेता हूँ, ठीक है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स ये वाला पेज ओपन हो जाएगा आपके सामने, ठीक है। तब आप थोड़ा और नीचे करोगे ना, नीचे करने के बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन दिखेगा लॉक या अनलॉक बायोमेट्रिक्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक होने के बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। हाउ लॉक या अनलॉक बायोमेट्रिक वर्क्स, ये बता रहा है कि कैसे काम करता है, ठीक है। और ये बता रहा है कि please use this service from dashboard to lock your biometrics when you lock your biometrics. जो आपके बायोमेट्रिक्स में आते हैं ना फ्रेंड्स, वो फिंगरप्रिंट्स होते हैं, आइरिस होती है, आइरिस आंखों का स्कैन होता है और फेस लॉक होता है, ठीक है। और जब आप इसको लॉक कर दोगे ना, ये सर्विस आपकी बंद हो जाएगी, ठीक है। तो जो भी हैकर होगा ना आपका, वो आपके फिंगरप्रिंट्स इन्फॉर्मेशन आधार कार्ड से नहीं चुरा पाएगा, ठीक है। इसको हमें नेक्स्ट करना है, ठीक है। और ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद प्लीज़ सेलेक्ट टू लॉक, और उसके बाद इस पर क्लिक कर देना लॉक करने के लिए। ये इनेबल हो चुका है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सक्सेसफुली हमारा बायोमेट्रिक लॉक हो चुका है। ये मैसेज भी आ चुका है, your biometrics have been locked successfully, ठीक है। इस तरह से फ्रेंड्स हमने अपने बायोमेट्रिक्स को लॉक करना देख लिया है। अब फ्रेंड्स जो भी हैकर होगा ना, हमारे आधार कार्ड से जुड़े जो फिंगरप्रिंट्स हैं, बायो आइरिस है और फेस लॉक है, उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं चुरा पाएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स अब मैं बताता हूँ आपको इसको अनलॉक करने के लिए। फ्रेंड्स कभी कभार आपको बायोमेट्रिक्स की ज़रूरत पड़ जाएगी बैंक ब्रांच में या किसी गवर्नमेंट ऑफिस में, ठीक है। अगर आप उसको अनलॉक करना चाहते हैं, सेम ये प्रोसेसर फॉलो करना होगा, आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है, आधार कार्ड पे। उसके बाद अभी ये लाल लॉक का आइकन दिखा रहा है रेड, इसका मतलब लॉक हो रखा है हमारा अकाउंट, ठीक है। अनलॉक करने के लिए दोबारा इस पर क्लिक करें और दोबारा से नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें और उसके बाद इस पर क्लिक कर दें, ये इनेबल हो गया। इसके बाद दो ऑप्शन आएंगे नीचे फ्रेंड्स, अनलॉक बायोमेट्रिक्स टेम्परेली और अनलॉक्स बायोमेट्रिक्स परमानेंटली। अगर आप अपना बायोमेट्रिक्स टेम्परेली के लिए करना चाहते हैं, कुछ ही देर के लिए, ठीक है, टेम्परेली मतलब ये सिर्फ 10 मिनट के लिए हमारा बायोमेट्रिक्स अनलॉक होगा, ठीक है। अगर आप परमानेंट करना चाहते हैं तो परमानेंट कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ हमेशा अपना बायोमेट्रिक्स टेम्परेली करें थोड़ी देर के लिए, ठीक है। इसको करने के बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दें। ये देखिए फ्रेंड्स मैसेज आ चुका है, your biometrics have been unlock successfully till 19 दिसंबर 2023। आज 19 दिसंबर 2023 है, ठीक है। चार बज के इकतीस मिनट हो रहे हैं और ये चार बज के इकतालीस मिनट तक ये वैलिड रहेगा। If if you want to permanently unlock please revisit this service, मतलब ये कह रहा है अगर इसको आपको परमानेंटली अनलॉक करना है तब आपको ये वाला प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। और जो मैंने ऑप्शन दिया था पीछे, ऑप्शन बताया था पीछे, उस पर क्लिक करके नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दे। इस तरह से फ्रेंड्स हमने देखा है कैसे आपने बायोमेट्रिक्स को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम हुई है कि उनके अकाउंट से बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन चोरी हो जाती है और हैकर्स उनके अकाउंट में से पैसे निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये वीडियो को लाइक करिए और सब लोगों को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को की हेल्प हो जाए और उनका पैसा हैकर के द्वारा ऑनलाइन चोरी होने से बच जाए। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो कैसी लगी। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.